नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब। चलिए सुनते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है हमारे सबके चहीते, जिनसे ये दुनिया चलती है, जिनसे हर दुनिया का प्रारंभ होता है, ऐसे सूर्यदेव के बारे में। सूर्यदेव को प्रसन्न करने के उपाय मैं आज आपको बताने वाली हूँ। हिंदू धर्म के अनुसार कहा जाता है कि सूर्यदेव ही एकमात्र ऐसे देवता है जिनका दर्शन साक्षात करने को मिलता है, इसीलिए सूर्यदेव का महत्व सभी के जिंदगी में होता है। प्रातःकाल की शुरुआत सूर्य के किरणों से होती है। सूर्यदेव जिस प्रकार से देवता के रूप में पूजे जाते हैं, ठीक उसी प्रकार से उनको ग्रहों में भी स्थान दिया गया है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सभी नौ ग्रहों में उनको भी महत्व दिया गया है। ऐसा कहा भी जाता है कि जिस भी व्यक्ति के जीवन में सूर्य की दिशा अच्छी है, उस व्यक्ति के चेहरे पर एक अजीब सा प्रकाश देखने को मिलता है, जो उनको अन्य किसी व्यक्तियों में नहीं मिलता और उनको वो सभी के तुलना में अलग बना देता है। दुनिया में जितने भी व्यक्ति निडर होते हैं और हर काम को बिना किसी डर के अंजाम देते हैं, ऐसे लोगों के ऊपर सूर्य भगवान की कृपा हमेशा से बनी रहती है। इतना ही नहीं दोस्तों, जो व्यक्ति बिना मौत के भय के हमेशा जोखिम वाला कार्य करते हैं, उनके ऊपर भी सूर्यदेव की असीम कृपा सदैव बनी रहती है। यदि कुंडली में सूर्य आपका अच्छा होता है तो वो व्यक्ति बुद्धिमान बनाता है, जिसकी कदर पूरी दुनिया करती है। अब ये प्रश्न भी उठता है कि जिन व्यक्तियों के जीवन में सूर्यदेव की कृपा दृष्टि बिल्कुल भी नहीं है या थोड़ी सी ही कृपा दृष्टि है, उन लोगों को सूर्यदेव की कृपा दृष्टि पाने के लिए क्या-क्या करना चाहिए ताकि सूर्यदेव उन पर भी अपनी कृपा बनाए रखे। आइए जानते हैं कि किस प्रकार सूर्यदेव को प्रसन्न करके उनसे आशीर्वाद प्राप्त किया जा सकता है। यदि आप चाहते हैं कि भगवान सूर्यदेव को प्रसन्न करना है तो रविवार के दिन भूल से भी मांस, मछली एवं शराब का सेवन ना करें। ऐसे में यदि संभव हो तो आप इस दिन व्रत रखें ताकि आपको मान सम्मान इत्यादि प्राप्त हो सके। यदि आपका कोई भी काम बार-बार होते होते बिगड़ रहा है तो काम में सफलता प्राप्त करने के लिए रविवार के दिन काले कुत्ते को, काली गाय को या काले रंग की किसी भी चिड़िया को रविवार के दिन पीले रंग का वस्त्र, तांबा, गेहूं, मसूर दाल आदि जैसे चीजों का दान करके भी आप सूर्यदेव को प्रसन्न कर सकते हैं। सूर्य भगवान को केसरिया और लाल रंग बहुत पसंद है, तो इस दिन सूर्यदेव को केसरिया या लाल रंग के फूल अवश्य अर्पित करें। साथ ही साथ लाल वस्त्र भी धारण करें ताकि सूर्यदेव आपसे जल्दी प्रसन्न हो जाए। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना रविवार के दिन बहुत ही शुभ एवं प्रभावशाली माना जाता है। यदि आपने आदित्य हृदय को स्तोत्र का पाठ भली भांति कर लिया है तो आपका समस्त दुख एवं दर्द हल्के से दूर हो जाएगा। यहाँ तक कि यदि व्यक्ति किसी भी गंभीर बीमारी से जूझ रहा है तो उसकी वो बीमारी भी खत्म हो जाएगी। इन सभी के अतिरिक्त रोजाना स्नान करके पश्चात ताम्रपत्र में जल भरकर उसी जल का अर्घ्य सूर्य भगवान को देने से भी सूर्य भगवान आपसे हमेशा प्रसन्न रहते हैं। यदि आप चाहते हैं कि सूर्य भगवान की कृपा दृष्टि आप पर सदैव बनी रहे तो घर पर सूर्य यंत्र की स्थापना अवश्य करें।
तो दोस्तों, कैसे लगा ये आपको आज का टॉपिक जो बहुत ही महत्वपूर्ण था, जो हमारी आम जिंदगी के ऊपर बनाया गया था। आप मुझे आपके जो ख्याल है वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले टॉपिक पर। धन्यवाद।